क्या पीके अगेन के द्वारा बॉक्स आफिस पर आग लगा पाएगी एके और आगी की चोड़ी पहली बात साथ दिखने पर कैसे क्या चोल इन दोनों ही अक्टर्स को नमस्का दोस्तों स्वागत है आपका हमाल यूटूब चैनल बॉलिग्राइट स्टुडियो पर सो गाईज आज के इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा क्योंकि आज हम लाहें आपके लिए फिल्म पीके का सीक्वल पीके अगेन से जुड़े कुछ एक्स्क्लिजिव डिडियल्स और फिल्म में क्या कुछ खास देखने को मिलेगा इन सभी टॉपिक्स में के डिसकर्शन आज के इस वीडियो में तो आपका कीम्ती समय बरबाद ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं हिंदू संगटनों के विरोध के बावजूत आमिर खान स्टार फिल्म पीके को दशकों का पूरा सपोर्ट मिला था इसे का परिणाम है कि पीके ने वॉक्स ओफिस पर कमाई के मामले में धूम 3 को भी पीछे छोड़ दिया था 2014 में सिनेमा घरों में फिल्म पीके ने जबर जस्ट 200 से उपर करोर की कमाई की थी फिल्म के इस कामियावी पर डारेक्टर राज कुमार हिरानी ने कहा कि फिल्म पीके को उमीद से जढ़ा सफलता मिली है इससे है बाद साफ तौर पर साबित होती है कि फिल्मों में copy सब कुछ होता है उसी पर फिल्म की सफलता निर भर करती है लेटेस्ट अपडेट के तौर पर अब PK अगें यानि PK का सेकंड सीकूल की आने की खबर निकल चुकी है जिसमें PK के पहले कलाकार Mr. Perfectionist आमर खान एक कैम्या रोल में फिर से दिखाई दे सकते हैं साथ ही चॉकलेटी बॉय रनवीर कपूर फिल्म में में लीड ड्रोल में टिक सकते हैं यह पहली बार होगा जब आमर और रनवीर स्क्रीन शेयर करते हुए पहली दफार दिखाई देंगे आमर खान ने तो अपने इस जबचस्त आक्टिंग से दर्शकों को पहले की हिला चुके हैं अब जनता के मन में तेजी से यह सवाल उठ रहा है कि क्या रनवीर कपूर भी इस बार आमर खान को पीछा चोड़ने वाले हैं या नहीं वही आम जनता को जब पीके अगेन की खवन मिली तो आमर और रनवीर दोनों को ही निशाना बना के चोलिंग भी की गए जनता द्वारा काफी सवाल जवाल भी उठाए गए रनवीर इस किसम की आक्टिंग अपने फिल्म बर्फी में भी कर चुके हैं वहीं दर्शको से रनवीर कपूर को काफी अच्छे रिवियूस मिलते आ रहे हैं पीटे अगेन की एक अनोखी कहानी और कंटेंट देखने के लिए जन तक काफी ज़ादा एकसाइट है साथ ही फिल्मी स्टार्स भी रनवीर का नया लोग देखने के लिए बेकरार है वर्ना आपको कुछ खट कर देखने को कैसे मिलेगा इसी के साथ मैं सुम्भी कह लीती हूं आपसे इज्राज़ू टा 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 टे केर